Assalam o alaikum, Hadia's kitchen में वेलकम। आज बनाएंगे 5 मिनट्स में रेडी होने वाला ज़बरदस्त सा ब्रेकफास्ट और इस रेसिपी में हम omelette ब्रेड स्लाइस को एक साथ बनाएंगे बड़े डिफरेंट तरीके से। सबसे पहले स्लाइस को लेंगे और किसी भी ग्लास या बाउल की मदद से हम सेंटर से उसे कट कर लेंगे। इधर हमने लिया है तवे पर थोड़ा सा ऑयल और इस ऑयल को हम स्प्रेड कर देंगे क्योंकि हमें इसके ऊपर स्लाइस रखना होगा। जब ये हल्का हल्का सा गर्म होने लगेगा तो हम इस पर स्लाइस रखेंगे। इस तरीके से हमने इसको गर्म होने दिया है और अब इस पर हमने स्लाइस रखा है। इसके बाद हम इसमें एक अदद अंडा डाल रहे हैं और ये अंडा डालने के बाद इसको थोड़ा सा पकने देना है। जैसे ये पकने लगेगा तो हमने इस पे बाकी चीज़ें डालनी हैं, जैसे कि थोड़ी सी चॉप की हुई प्याज, थोड़ा सा टमाटर, थोड़ी सी हरी मिर्च इसमें शामिल की है और इसके साथ ही हमने इसमें पाउडर्ड मसाले भी ऐड करने हैं, जैसे कि थोड़ा सा नमक, एक चुटकी नमक और थोड़ा सा काले मिर्च पाउडर, थोड़ा सा इसमें रेड चिली पाउडर भी हमने ऐड किया है। और अब इसे फॉक की मदद से थोड़ा थोड़ा बीट करेंगे ताकि सब चीज़ें मिक्स हो जाएं और एक साथ पकने भी लगें। इन सब चीज़ों को इस सेंटर में से हमने मिक्स कर देना है और इस सेंटर को मिक्स करने के बाद जब ये हाफ से ज़्यादा डन हो जाएगा तो जो कि स्लाइस को हमने कट किया था उस हाफ स्लाइस को भी, कटे हुए पीस को हम इसके ऊपर रख देंगे और कटे हुए पीस को इसके ऊपर रखने के बाद इसे हम थोड़ा सा प्रेस करेंगे ताकि वो इसके अंदर फिक्स हो जाए और अंडे के साथ चिपक जाए। इस तरीके से बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि ये स्लाइस हमने इसके साथ रख कर ऐड किया है। तो जनाब ये देखें, इस तरीके से हमने स्लाइस कटे हुए को भी इसके ऊपर वापस रख दिया है और ये ऐसा हो गया है बिल्कुल जैसे उसके साथ फिक्स होके फिर से रेडी हो गया है। दूसरी तरफ से अंडा पककर तैयार हो चुका है। तो अब इस स्लाइस को हम पलट कर देखेंगे और इसको हमने पलटना है। इस तरीके से हमने इसे पलट कर देख लेते हैं। ये देखें, ज़बरदस्ती लुक तैयार हो चुकी है इसकी और ये हमारे पास स्लाइस रेडी हो गया है। omelet slice ये ज़बरदस्त शेप में रेडी हो गया है। आप किसी भी मेहमान को, गेस्ट वगैरह को इसे सर्व कर सकते हैं। बड़ा स्पेशल और अलग लुक आएगी क्योंकि आम तौर पर हम ब्रेड बनाते हैं बिल्कुल दूसरे तरीके से। तो ये एक स्पेशल आपका ब्रेकफास्ट तैयार हो जाएगा जो कि बहुत जल्दी तैयार होगा। इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी और सब खाकर ज़बरदस्ती आपकी तारीफ़ करेंगे। तो ये देखें, ये हमारे पास हो गया है रेडी और इसको एंजॉय करें। कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको कैसी लगी रेसिपी।